हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही tasty, बहुत ही चटपटी शादियों वाली हरी मिर्च की रेसिपी। फ्रेंड्स, ये हरी मिर्च आपने कहीं शादी में खाई होगी या कहीं पार्टी में ज़रूर खाई होगी, तो आपको ये पता है कि ये कितनी tasty बनती है। इसे तो बस नाम सुनते ही मुंह में पानी आ जाता है। तो बस वो ही शादियों वाली बिल्कुल Halwai style हम आज इसे घर पे बनाने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। इससे पहले आप आपके अपने channel the taste of India पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको इस तरह से रोज़ रोज़ नई नई वीडियो मिल सके और आप भी यमी यमी सा खाना बना सके। तो चलिए देख लेते हैं इसे कैसे बनाना है। इसे बनाने के लिए मैंने सबसे पहले मसाला ही तैयार किया है। तो हम पहले मसाला तैयार कर लेंगे। मिक्सर जार में आप डाल दें दो छोटे चम्मच राई, एक छोटा चम्मच डाल दें साबुत धनिया और एक बड़ा चम्मच डाल दें आप इसके अंदर सौंफ और थोड़ा सा आप जीरा और दो से चार काली मिर्च डाल दें। अब इसे दरदरा पीस के तैयार कर ले। इस तरह से पीसना है। जब आप मिक्सर जार को खोलेंगे ना तो बहुत ही अच्छी इस मसाले की खुशबू आएगी। तो मसाला तैयार है, हरी मिर्च तैयार कर लेते हैं। हरी मिर्च मैंने ये जो बारीक वाली छोटी वाली आती है ना, ये ली है। इससे ही बहुत tasty बनती है और आपको पता है आपने शादियों में खाई हो तो यही वाली वहाँ होती है। तो इस तरह से आप बीच में से कट लगा लें, चाहे तो चाकू से या फिर चाहे तो आप इस तरह से कैंची से इस पर बीच में से कट लगा सकते हैं। कट लगाने से होगा क्या, जो हमने मसाला तैयार किया है वो इसके अंदर तक जाएगा तो हमारी जो ये मिर्च है बहुत ही tasty, सुपर से ऊपर tasty बनेगी। तो आपको ये बहुत पसंद आने वाली है। तो अब मैंने किया क्या है, पैन के अंदर डाल दिया है ऑयल, एक बड़ा चम्मच। ऑयल गर्म होने के बाद आपको इसमें सारी मिर्च डाल देनी है जो हमने पहले से धो के साफ़ सुखा के कट करके रखी होगी। तो इस तरह से आपको ऑयल में इसे एक से डेढ़ मिनट तक भूनना है। और फिर अब इसमें मैं मसाला डाल रही हूँ। तो मसाला थोड़ा सा मुझे ज़्यादा लगा था तो मैंने सिर्फ दो चम्मच इसमें मसाला डाल दिया है। मसाला ऐड करके आप एक बार अच्छे से इसे मिक्स कर ले, फिर हल्के से मसाले और ऐड करेंगे। तो हल्दी पाउडर बिल्कुल थोड़ी सी डाल दी, दो से तीन पिंच, और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाल दी, इससे कलर अच्छा आएगा। और फिर आप इसमें डाल दें नमक और काला नमक, ये दोनों नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। अब आप नींबू या आमचूर पाउडर में से दोनों में से एक डालें। तो मैंने इसमें आमचूर पाउडर डाल दिया है, एक छोटा चम्मच। अच्छे से मिक्स कर ले और लो फ्लेम पे इसे दो मिनट पका ले। तो बहुत ही करारी, बहुत ही tasty, बहुत ही chatpati mirch बनके तैयार है। देखा आपने कितने शानदार तरीके से झटपट से घर पे बन चुकी है। तो बहुत ही tasty आ रहा होगा आपके मुंह में भी इसे देख के पानी। तो भाई मुंह में पानी लाने से काम नहीं चलेगा, इसे बना के खाने से काम चलेगा। तो आप भी जाइए किचन में झटपट से इस मिर्च की रेसिपी को ट्राई कीजिए। आपको रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कीजिए, बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thank you so much friend.